अपने सिस्टम को हमने ऑफ कर दिया है कुछ मिनटों के लिए। क्यों? क्योंकि उसमें से वो मैसेजेस हम हटाकर नए मैसेजेस के लिए जगह बना रहे हैं। क्यों? क्योंकि नेशन का vaccination ऑन है और पब्लिक बहुत सारे मैसेजेस करके हमसे सवाल पूछ रही है। इनफैक्ट सवाल Dr. Shuchin Bajaj से पूछ रही है Red FM के स्टूडियो में। नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं रौनक और आ, सवालों की तरफ आगे बढ़ते हैं। सर, आ, मेघा पूछती हैं कि लगवा तो सब रहे हैं लेकिन किसको नहीं लगवानी है ये भी बताइए दीजिए vaccine.
जी, बहुत एक छोटे से ग्रुप ऑफ पीपल हैं जिनको हम अभी कह रहे हैं कि आप नहीं लगवाइए क्योंकि हमारे पास आपके लिए अभी इनफ डेटा नहीं है।
हम्म ओके
आ, सभी young men, women and children below 18 years, यानी 18 साल से नीचे जितने भी बच्चे, युवक युवतियां हैं, उनके लिए भी हमारे पास डेटा नहीं है, तो आप ना लगवाएं।
ओके
कोई भी प्रेग्नेंट वीमेन यानी गर्भवती महिला हैं तो उनके लिए हमारे पास डेटा नहीं है, तो अभी आप ना लगवाएं।
okay
lactating mothers यानी जो महिलाएं अभी अपने बच्चों को दूध पिला रही हैं उनके लिए भी हमारे पास डेटा नहीं है, तो अभी आप भी रुक जाएं जब तक कि और डेटा क्लियर नहीं होता है।
oh
और वो लोग जिनको अभी एक्टिव कोविड इन्फेक्शन है, जिनको यानी कि अभी कोविड से बीमार हैं वो लोग, तो अभी आप भी ठीक होने के चौदह दिन तक ज़रूर वेट करें, अभी आप ना जाएं क्योंकि डेटा की प्रॉब्लम नहीं है, उसमें ये डर है कि आप वहाँ जाकर और लोगों को कोरोना ना फैलाएं, तो आप घर पे ही रहिए।
ओके
तो active covid infection, pregnant women, lactating ladies and people below eighteen years of age, सिर्फ ये लोग ही हैं जिनको नहीं लगवाना चाहिए। एक फिफ्थ कैटेगरी है जो सब्जेक्टिव है, वो अपने डॉक्टर से पूछें ज़रूर। अगर आपको कोई बहुत सीवियर एलर्जिक रिएक्शंस का हिस्ट्री है या किसी एलर्जी की वजह से आपको कभी बहुत प्रॉब्लम हुई है या हॉस्पिटल में एडमिट हुए हैं, तो बहुत ध्यान से आप लगवाएं, अपने डॉक्टर से पूछ कर ही लगवाएं, आ, उसमें आप बिना पूछे ना जाएं।
super super, very important question Megha, thank you very much. आपने पूछा तो मैं भी खुद बड़े ध्यान से सुन रहा था कि कौन सी कैटेगरी है। सो, जितने लोगों ने इस सवाल, इस जवाब को सुना है, प्लीज़ आप लोग नोट ज़रूर करिएगा और अपने सवाल पूछते रहिए कमेंट में। ध्रुव का एक सवाल है डॉक्टर साहब, जो कहते हैं कि vaccine लेने के बाद भी कोविड होने के चांसेस हैं या फिर नील है, नहीं होगा?
देखिए, कोई भी चीज़ इस दुनिया में हंड्रेड परसेंट नहीं होती। मेरे इस स्टूडियो से निकल के रोड क्रॉस करने के चांसेस भी पूरे नहीं है शायद हंड्रेड परसेंट, तो चांसेस बहुत कम हैं। और सीवियर डिजीज़ होने के, जिस डिजीज़ से प्रॉब्लम्स हो रही हैं, जो लोग आईसीयूज़ में जा रहे हैं, हॉस्पिटल्स में एडमिट होना पड़ रहा है, वो चांसेस ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल हैं।
वाह,
बट vaccine लगने के बाद एसिम्टोमेटिक डिजीज़ या बहुत माइल्डली सिम्टोमेटिक डिजीज़ हो सकती है। It is not hundred percent, but आपको ये ऑलमोस्ट गारंटी है कि हॉस्पिटल में एडमिशन वगैरह नहीं होना पड़ेगा।
super super, thank you very much Dhruv. आपका भी सवाल हमने पूछ लिया है डॉक्टर साहब से और अभी भी मौके हैं जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। Doctor Shuchin Bajaj project step one से हमारे साथ Red FM के स्टूडियो में हैं और आपके कोविड के vaccine से जुड़े सारे सवालों के जवाब दे रहे हैं। सवाल पूछते रहो, 93.5 Red FM बजाते रहो, नेशन का vaccination ऑन है। हेलो।
नौ तीन डॉट पाँच बजाते रहो।